हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको Groww एप्लीकेशन को कैसे यूज करते हैं, कैसे इसमें हम स्टॉक को बाय सेल करते हैं, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। ऑप्शन ट्रेडिंग कैसे करते हैं, सारा कुछ मैं आपको कंप्लीट इस वीडियो में बताऊंगा, तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। और अगर अभी तक आपने Groww एप्लीकेशन में डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है फ्री में, तो दोस्तों इसका लिंक आपको कमेंट बॉक्स में भी मिल जाएगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन दोनों में आपको लिंक मिल जाएगा। वहाँ पे क्लिक करके आप जो है Groww में अपना डीमैट अकाउंट फ्री में ओपन कर लीजिए। और हमारे लिंक से अगर आप ओपन करते हैं तो आपको सौ रुपये से लेकर तीन सौ रुपये तक का बोनस मिलेगा, जिसमें आप जो है स्टॉक बाय कर सकते हैं या फिर अपने बैंक अकाउंट में उसको विड्रॉ भी कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए मैं यहाँ पे आपको Groww एप्लीकेशन को कैसे यूज करते हैं ये आपको मैं बता देता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, आपको Groww एप्लीकेशन को ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर आप अपने पिन से या टच आईडी से इसको लॉगिन कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने लॉगिन कर लिया है। अब आप देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे सबसे ऊपर आप देखेंगे यहाँ पे मार्केट का इंडेक्स है, यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी, सेंसेक्स और निफ्टी बैंक यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे ये इंडेक्स है दोस्तों। इन दोनों इंडेक्स में निफ्टी फिफ्टी में और निफ्टी बैंक में जो है ऑप्शन ट्रेडिंग होती है। तो अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो हमारा वीडियो आपको मिल जाएगा, हमारे चैनल पे जाइए, वहाँ पे ऑप्शन ट्रेडिंग की काफ़ी सारी वीडियोस हैं, आप वहाँ से ऑप्शन ट्रेडिंग के बारे में सीख सकते हैं। उसके बाद आप जो है ऑप्शन ट्रेडिंग करना भी सीख जाएंगे। तो अभी मैं आपको Groww एप्लीकेशन कैसे यूज करते हैं ये बताने वाला हूँ। सारे यहाँ पे जो भी इसके ऑप्शन हैं, क्या-क्या काम आते हैं, कैसे इनको यूज करते हैं, सारा आपको कंप्लीट बताऊंगा, कैसे स्टॉक को बाय करते हैं, कैसे स्टॉक को सेल करते हैं। ओके, तो इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एफ एंड ओ का ऑप्शन है। दोस्तों ये फ्यूचर एंड ऑप्शन ट्रेडिंग का ऑप्शन है। अगर आप फ्यूचर ऑप्शन ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे क्लिक करके इसको अपने एक्टिवेट कर लेंगे। तो पहले आपको एक्टिवेट करना पड़ेगा, मेरा ऑलरेडी एक्टिवेट है यहाँ पे। इसके बाद ही आप जो है एक्टिवेट करवाने के बाद ही आप जो है ऑप्शन ट्रेडिंग कर पाएंगे। तो चलिए बैक हो जाते हैं यहाँ पे हम, और यहाँ पे हमने एफ एंड ओ के बारे में जाना। अब जानते हैं I P O. Second option आपको मिल जाएगा I P O का। हम सिंपली I P O पे क्लिक करेंगे। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पे जो भी कंपनी के आईपीओ हैं दोस्तों, Stock market में जब भी कोई स्टॉक आता है तो पहले उसका आईपीओ आता है, उसके बाद ही जो है उसका स्टॉक जो है परफॉर्म करता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी हमारे जो आईपीओ यहाँ पे ओपन नाउ में जो आईपीओ ओपन हो चुके हैं वो यहाँ पे दिखा रहे हैं, और जो आईपीओ यहाँ पे क्लोज हो चुके हैं वो यहाँ पे दिखा रहे हैं, और जो दोस्तों अपकमिंग आईपीओ हैं जो आने वाले हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब दोस्तों इन्वेस्टर क्या होते हैं, जो नए आईपीओ आते हैं उनमें इन्वेस्ट करते हैं और वो लिस्ट होने के बाद जब दोस्तों वो परफॉर्म करते हैं तो उसमें जो है वो आईपीओ से भी पैसे कमाते हैं। कैसे कमाते हैं, अगर कोई आईपीओ मान लीजिए दो सौ रुपये में लिस्ट हुआ है, यानी कि उस स्टॉक का प्राइस दो सौ रुपये है, और दोस्तों लिस्ट होने के बाद उसका प्राइस यहाँ पे तीन सौ रुपये हो जाता है या चार सौ रुपये हो जाता है, तो वहाँ पर जो है तो वहाँ पर क्या होता है, इन्वेस्टर के पैसे यहाँ पे प्रॉफिट में हो जाते हैं, यानी कि इंक्रीज हो जाते हैं, वो डबल भी अपने पैसे को कर लेते हैं, ट्रिपल भी कर लेते हैं। लेकिन कई बार दोस्तों कुछ ऐसी आईपीओ होते हैं जो अच्छे परफॉर्म नहीं कर पाते, जैसे दो सौ रुपये में वहाँ पे लिस्ट हुए थे और वो सौ रुपये पे आ जाते हैं, तो वहाँ पे जो है उनके पैसे लॉस में चले जाते हैं। तो आईपीओ भी यहाँ पे रिस्की होता है। तो आईपीओ में आप सोच समझ कर जो भी आईपीओ आपको पसंद आता है या जिस भी आईपीओ के बारे में कुछ अच्छी न्यूज़ है, पहले अपनी यहाँ पर अपनी एनालिसिस कर लीजिए, पूरी जानकारी ले लीजिए, उसके बाद ही आप जो है आईपीओ में इन्वेस्ट कीजिए। अदरवाइज आप जो है पहले सीखिए, उसके बाद ही इन्वेस्ट आपको करना चाहिए। अब आपको यहाँ पे हम दूसरे ऑप्शन दिखाते हैं। यहाँ पे आ जाता है दोस्तों, तीसरा ऑप्शन आ जाता है इंट्राडे का। यहाँ पे हम इंट्राडे पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों टॉप इंट्राडे स्टॉक्स हैं जिनके अंदर आप इंट्राडे ट्रेडिंग सॉरी इंट्राडे में यहाँ पे आप जो है बाय कर सकते हैं। इंट्राडे में मतलब दोस्तों आज आपने बाय किया है तो आज ही आपको सेल करना है, यानी कि सुबह मार्केट होता है नौ बज के पंद्रह मिनट पे ओपन होता है और क्लोज होता है तीन बज के तीस मिनट पर, यानी साढ़े तीन बजे क्लोज होता है। तो आ, हम इंट्राडे में जब भी ट्रेडिंग करते हैं तो दोस्तों हमें तीन बज के पंद्रह मिनट से पहले पहले इसको सेल करना है मार्केट क्लोज होने से, यानी कि पंद्रह मिनट पहले आपको सेल करना है। अदरवाइज अगर सेल नहीं करेंगे तो वो ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा आपका, लेकिन वहाँ पे आपको पचास रुपये का चार्ज देना पड़ेगा। जो भी ब्रोकर के साथ आपका डीमेट अकाउंट है वो आपसे पचास रुपये चार्ज करेगा। तो आप तीन बज के पंद्रह मिनट से पहले वहाँ पे सेल कर सकते हैं ताकि आपको पचास रुपये चार्ज ना देना पड़े। तो यहाँ पे देखो इंट्राडे के टॉप स्टॉक्स हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सारे स्टॉक्स हैं। और देखो दोस्तों यहाँ पे जिस भी लोगों ने यहाँ पे जोमेटो में इन्वेस्ट किया था, यहाँ पे देखो जिन्होंने भी जोमेटो को बाई किया था इंट्राडे में, तो देखो उनको कितना प्रॉफिट हुआ यहाँ पे। मैं अभी आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये जोमेटो में हम चले गए यहाँ पे, ये देखो यहाँ पे देखो दोस्तों यहाँ पे लगभग फोर्टीन परसेंट चौदह परसेंट का यहाँ पे दोस्तों इंक्रीज हुआ है जोमेटो। जिस भी लोगों ने यहाँ पे दोस्तों इंट्राडे में ट्रेडिंग किया था दोस्तों, तो उनको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ है। और दोस्तों इंट्राडे में क्या होता है, अगर कोई स्टॉक आप बाय कर रहे हैं उसकी क्वांटिटी एक लाख रुपए की बनती है, ठीक है, तो आपको क्या करना है दोस्तों, वहाँ पे मार्जिन मिल जाता है, तो आप वहाँ से पाँच गुना कम पैसे दे सकते हैं, यानी कि एक लाख की क्वांटिटी आप जो है पच्चीस हज़ार में, यानी सॉरी बीस हज़ार में ही बाय कर सकते हैं। यानी कि आपको एक लाख का स्टॉक जो है वो आपको बीस हज़ार रुपये में मिल जाएंगे, जिससे आप जो है इंट्राडे में आपको मार्जिन मिलता है। तो कम पैसे में भी आप दोस्तों इंट्राडे कर सकते हैं। बस कंडीशन यही रहती है कि अगर आज बाई किया है तो आपको आज ही सेल करना है, अगर आप नहीं करेंगे तो ऑटोमेटिक सेल हो जाएगा, आप इसको होल्ड नहीं कर सकते। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं चौथा ऑप्शन है एस जी बी। दोस्तों ये सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड होते हैं दोस्तों, जैसे कि हम गोल्ड बॉन्ड खरीदते हैं ना दोस्तों, तो ये वो वाले बॉन्ड होते हैं। हम इनको दोस्तों बाई करेंगे और जब भी इनका प्राइस बढ़ेगा तो हम इनको सेल कर सकते हैं। तो ये गोल्ड के बॉन्ड होते हैं, इनको हम बाई करते हैं। लेकिन दोस्तों मैं इसको नहीं करता हूँ और ज़्यादातर लोग यहाँ पे स्टॉक को बाई करते हैं, ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं और आईपीओ में इन्वेस्ट करते हैं। बस दोस्तों ये तीन जो है ऑप्शन हमारे F and O, I P O और इंट्राडे ट्रेडिंग, ये तीन दोस्तों लोग जो लोग जो हैं ज़्यादा करते हैं और स्टॉक को बाई करते हैं बस। इसके बाद दोस्तों हम नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टॉप गेनर। दोस्तों मैंने बताया था आपको चौदह परसेंट का जोमेटो ने हाई लगाया था, यानी कि एक दिन में चौदह परसेंट जंप किया था। तो देखो हाई पे यहाँ पे आ चुका है, टॉप गेनर में आ चुका है, यानी कि एक दिन में यानी वन डे में कौन से स्टॉक जो हैं यहाँ पे अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं वो सारी लिस्ट यहाँ पे है। यहाँ पे सी मोर पे क्लिक करके आप इनकी लिस्ट देख सकते हैं दोस्तों। ये देखो ये सारे स्टॉक्स हैं जिन्होंने एक दिन में अपने हाई लगाए हैं। यहाँ पे देखो ज़्यादा यहाँ पे तेज़ी आई है तो जोमेटो ने सबसे ज़्यादा तेज़ी लगाई है। इसके बाद यहाँ पे नायका ने टेन परसेंट इलेवन परसेंट का यहाँ पे जंप लगाया। इन्फो एज ने यहाँ पे लगभग आठ परसेंट का, एच डी एफ सी ने यहाँ पे लगभग छः परसेंट का और H D F C bank ने यहाँ पे लगभग छः परसेंट का। तो ये स्टॉक जो हैं दोस्तों आज के दिन यहाँ पे टॉप गेनर रहे हैं। और दोस्तों इसके बाद नीचे देख सकते हैं यहाँ पे स्टॉक इन न्यूज, तो ये स्टॉक की न्यूज़ है दोस्तों। न्यूज़ के अकॉर्डिंग ही आप यहाँ पे जो है अपने एनालिसिस करने के बाद यहाँ पे स्टॉक को बाय और सेल कर सकते हैं। और यहाँ पे देखो दोस्तों टॉप लूजर्स, जो भी स्टॉक यहाँ पे लूज रहे हैं, यानी कि आज के दिन एक दिन में वन डे में यहाँ पे जिन स्टॉक ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया है तो वो यहाँ पे आप देख सकते हैं सी मोर पे क्लिक करके आप इनके लिस्ट देख सकते हैं। अब दोस्तों जो स्टॉक वन डे में लूज हो जाते हैं ना, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो आगे यहाँ पे जो है अच्छा प्रॉफिट आपको नहीं देंगे। अब दोस्तों कोई स्टॉक मान लीजिए सौ रुपये का था और वो पाँच सौ रुपये का हो गया, यानी पाँच गुना यहाँ पे बढ़ गया, यानी कि पाँच सौ परसेंट का यहाँ पे उनको जिन भी लोगों ने सौ रुपये में बाई किया था तो पाँच सौ परसेंट का उनको प्रॉफिट हो गया। लेकिन कभी ना कभी दोस्तों क्या होता है, वो स्टॉक प्रॉफिट बुकिंग आती है जिसके कारण या कोई आ, कुछ ऐसी चीज़ें हो जाती है, जैसे बीच में कोविड आया था तो कोविड में सारे स्टॉक्स जो है डाउन गए थे, तो जिन भी लोगों ने उस डाउन ट्रेंड में स्टॉक को बाय किया होगा तो दोस्तों उनको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ होगा, क्योंकि जब उस सिचुएशन से कोविड से हम बाहर निकले तो हमारा जो स्टॉक है वो फिर से अच्छा परफॉर्म करने लगे और जो है स्टॉक फिर से उसी प्राइस पे आ गया और उससे भी अच्छे प्राइस पे यहाँ पे लोगों ने अपने प्रॉफिट बुक किए हैं। तो अभी भी उनको वहाँ पे बेनिफिट हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। तो दोस्तों स्टॉक जो है जब ऊपर जा रहा होता है तब उसको बाय नहीं करना होता है, हमको बाय करना होता है जब स्टॉक जो है अपने किसी रीजन के कारण या कोई भी न्यूज़ आ गया, कोई नेगेटिव चीज़ हो गई है तो उसके कारण दोस्तों कोई अच्छा स्टॉक है वो नीचे आ गया तो आपको उस वक्त उसको बाय करना चाहिए ताकि आपको प्रॉफिट अच्छा हो, क्योंकि जितना वो नीचे आया है तो उससे ज़्यादा फिर वो बाद में अगर कुछ सिचुएशन बनती है वो स्टॉक में रिकवरी होएगी तो उसके बाद दोस्तों आप अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे बुक कर पाएंगे। कभी भी भागते हुए स्टॉक में बाई ना करें, क्योंकि भागता हुआ स्टॉक जल्दी गिर जाता है। और जो लूज स्टॉक होता है दोस्तों उस स्टॉक में अगर आप बाइंग करेंगे जो अपने ऊपर के लेवल से नीचे आ जाता है किसी रीजन के कारण, रीजन होना चाहिए, जैसे कि अभी रशिया यूक्रेन का वॉर चल रहा था तो उसमें स्टॉक काफ़ी सारे जो है डाउन गए थे, और ऐसे ही दोस्तों कोविड में गए थे, तो रीजन था, एक बड़ी आपदा थी, सभी स्टॉक्स में जो है नीचे जा रहे थे। अगर आप उस वक्त स्टॉक को बाय कर लेते तो आप दोस्तों यहाँ पे काफ़ी अच्छे प्रॉफिट बुक कर पाते, काफ़ी अच्छे प्रॉफिट में रहते, आपका पोर्टफोलियो ग्रीन में रहता। इसके बाद दोस्तों बस आपको कुछ नहीं करना है। अब आपको दोस्तों यहाँ पे चले जाना है सर्च में। यहाँ पे देखो दोस्तों ये सर्च में यहाँ पे जाना है। आप दोस्तों यहाँ पे आप एक, एक और चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे सबसे पहले आपको करना है ऑल स्टॉक्स पे क्लिक करना होता है। यहाँ पे देखो ये रहा ये रहा ऑल स्टॉक्स, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे सारे स्टॉक्स आ जाएंगे। यहाँ पे आप जो है फिल्टर लगा सकते हैं। ये देखो यहाँ पे फिल्टर का ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पे शॉर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे अब आपको कौन से स्टॉक चाहिए, यहाँ पे देखो सारे इंडेक्स में अगर आपको करना है, मार्केट कैप, क्लोज प्राइस, जिस भी फॉर्मेट में आप दोस्तों यहाँ पे शॉर्ट करेंगे। अब यहाँ पे देखो दोस्तों ए से लेके जेड तक के स्टॉक आएंगे, यहाँ पे जेड से लेके ए तक के आएंगे, असेंडिंग और डिसेंडिंग में आएंगे अल्फ़ाबेट वाइज। और यहाँ पे देखो दोस्तों मार्केट कैप लो हाई और market cap high low, low high, high low, ये यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं आप इंडेक्स में यहाँ पे लगा। सेक्टर वाइज भी आप जा सकते हैं, जैसे कि अगर आपको किसी आईटी सेक्टर में करना है तो यहाँ पे आप आईटी डालेंगे, या फिर आप देखो बैंकिंग सेक्टर में करना चाहते हो तो यहाँ पे आप बैंकिंग को सिलेक्ट करेंगे और बैंकिंग के स्टॉक यहाँ पे सारे आ जाएंगे। देखो ये आगे ये सारे बैंकिंग के आ चुके हैं, H D F C bank, I C I C I bank, S B I, Kotak Mahindra, Axis, IndusInd bank, bank of Baroda, Canara bank, ये सारे बैंकों की लिस्ट आ चुकी है। तो अब जो भी बैंक में दोस्तों आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे ऐसे शॉर्ट करके जिस भी बैंक में आपको करना है वो कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे तो मैंने आपको बता दिया कि आपको शॉर्ट कैसे करना है, यानी फिल्टर कैसे लगाना है। तो फिल्टर आप देख लीजिए, यहाँ पे ऐसे करके आप फिल्टर यहाँ पे लगा सकते हैं। और फिल्टर को अगर आपको हटाना है तो क्लियर ऑल पे क्लिक कर दिए, सारे फिल्टर यहाँ पे हट जाएंगे। अप्लाई भी कर दीजिए, सारे फिल्टर हट चुके हैं। अब यहाँ पे हम बैक हो जाएंगे। और यहाँ पे दोस्तों अगर आपको कोई स्टॉक सर्च करना है, जैसे कि मैं यहाँ पे किसी स्टॉक को सर्च करना चाहता हूँ, जैसे कि यहाँ पे कोल इंडिया एक स्टॉक है या फिर माइंड ट्री स्टॉक है, मैं माइंड ट्री को सर्च कर लेता हूँ। यहाँ पे देखो माइंड ट्री मैंने सर्च किया और माइंड ट्री दोस्तों एक आईटी सर्विस यानी कि आईटी का स्टॉक है। ये देखो दोस्तों इसने भी यहाँ पे एक दिन में साढ़े पाँच परसेंट का लगभग यहाँ पे जंप लगाया है। अब जैसे कि आपको कोई स्टॉक बाय करना है तो आपने वहाँ पे सर्च किया या फिर आपने फिल्टर लगा के स्टॉक में आ गए और यहाँ पे आपको दोस्तों दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, सेल एंड बाय का। तो हमें दोस्तों अभी तो बाय करना है क्योंकि हमने यहाँ पे बाय करना है। तो हम दोस्तों क्या करेंगे, हम बाय पे क्लिक करेंगे। ये यहाँ बाय पे हमने क्लिक किया और दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जैसे आप बाय पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने कुछ ऑप्शन मिल जाएंगे। जैसे कि यहाँ पे देखो सबसे पहले यहाँ पे आपको मिलेगा डिलीवरी का और इसके बाद इंट्राडे। तो मैंने आपको बताया था इंट्राडे है जो दोस्तों मार्केट ओपन होता है तब यहाँ पे इंट्राडे खुलता है और तीन बज के पंद्रह मिनट से पहले पहले आपको सेल करना होता है। तो अभी तो मार्केट क्लोज है क्योंकि आज दोस्तों सैटरडे है, सैटरडे को मार्केट और संडे को मार्केट क्लोज रहता है। वीक में दो दिन यहाँ पे बंद रहता है, सैटरडे संडे को, मंडे टू फ्राइडे ओपन रहता है, बाकी कोई नेशनल हॉलीडे होते हैं तो दोस्तों उस दिन वहाँ पे मार्केट क्लोज रहता है। लेकिन यहाँ पे देखो दोस्तों डिलीवरी और इंट्राडे यहाँ पे आ रहा है। तो आप किसी भी स्टॉक को लॉन्ग टाइम के लिए अगर होल्ड करना चाहते हैं तो आपको दोस्तों यहाँ पे डिलीवरी पे सिलेक्ट करना है। और अगर आप इंट्राडे यहाँ पे ट्रेडिंग कर रहे हैं या फिर इंट्राडे में आप स्टॉक को बाय कर रहे हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे इंट्राडे रखना है, यानी कि आज ही बाय करना और आज ही सेल करना है। तो यहाँ पे आप इंट्राडे सेलेक्ट करेंगे। बट अगर आप लॉन्ग टाइम के लिए होल्ड करना चाहते हैं, जैसे आज आपने बाइक कर लिया, आप चाहते हैं उनको पाँच साल के लिए, दस साल के लिए, इवन आप दो दिन के लिए भी होल्ड करना चाहते हैं, तीन दिन के लिए भी करना चाहते हैं, एक महीने के लिए, दो महीने के लिए भी आप होल्ड करना चाहते हैं, तब आपको यहाँ पे डिलीवरी सेलेक्ट करना पड़ेगा। बट यहाँ पे अगर आप एक दिन में ही, एक दिन के लिए ही होल्ड करना है, एक दिन में यानी बाय करना और आज के दिन ही सेल करना है, तो दोस्तों सेम डे पे आप जो है इंट्राडे को सिलेक्ट करेंगे।
इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको दूसरा ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे क्वांटिटी, और यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे आपको मिलेगा एनएससी और बीएसई। देखो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बीएसई और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एनएससी हो जाएगा। देखो अब ये एनएससी, एनएससी मतलब दोस्तों नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, और बीएसई मीन्स यहाँ पे Bombay stock exchange. Okay friends, तो यहाँ पे देखो आ, आप जब भी स्टॉक को बाई करते हैं तो आप बीएसई और एनएससी में जिसमें भी करना चाहते हो उसमें कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे दोस्तों एनएससी रहने देता हूँ। अब यहाँ पे दोस्तों देखो क्वांटिटी कितनी डालनी है, यहाँ पे देखो क्वांटिटी आ रहा है, यहाँ पे ये क्वांटिटी है। अब यहाँ पे अगर आप एक स्टॉक बाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे एक यहाँ पे टाइप कर देंगे तो एक स्टॉक का प्राइस यहाँ पे देखो दोस्तों कितना है, छत्तीस सौ चौंसठ रुपये चालीस पैसे यहाँ पे स्टॉक का प्राइस है। अभी मार्केट क्लोज है इसलिए यहाँ पे मार्केट प्राइस नहीं आ रहा है। देखो यहाँ पे मार्केट पे चाहें तो मार्केट पे इसको हम बाई कर सकते हैं। तो अभी यहाँ पे देखो दोस्तों आ, मार्केट के प्राइस पे हम बाई नहीं कर पाएंगे क्योंकि अभी मार्केट क्लोज है। तो हम मार्केट जब ओपन होएगा तो हम मार्केट के प्राइस पे बाई कर पाएंगे इसको। तो जब मार्केट ओपन होता है तो यहाँ पे आपको मार्केट सेलेक्ट करना है अगर आप मार्केट के प्राइस पे बाई करना चाहते हैं। अगर आप दोस्तों यहाँ पे लिमिट लगाना चाहते हैं, जैसे कि मान लीजिए इस स्टॉक का प्राइस जो है छत्तीस सौ चौंसठ रुपये है, आप चाहते हैं कि इस स्टॉक का प्राइस छत्तीस सौ रुपये आ जाए या फिर यहाँ पे छत्तीस सौ पचास रुपये आ जाए तो आप इसको बाई कर ले। तो आप यहाँ पे ऐसा लिमिट लगा के यहाँ पे अमाउंट को टाइप कर देंगे और यहाँ पे आप दोस्तों यहाँ पे आपको बाई का ऑप्शन मिल जाएगा। लेकिन, लेकिन दोस्तों बाई करने से पहले यहाँ पे आपको ऐड मनी करना पड़ेगा, यानी कि मेरे पास पैसे यहाँ पे बैलेंस देखो कितना है, दो हज़ार एक सौ पैंतालीस रुपये, यहाँ पे इक्कीस सौ पैंतालीस रुपये हैं। तो मेरे पास यहाँ पे इस स्टॉक को बाई करने के लिए पैसे नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे ऐड मनी पे क्लिक करके आप इस जो है यहाँ पे मनी को ऐड कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे आपको पहले ऐड मनी करना बता देता हूँ। चलिए मैं आपको बाद में बताऊंगा कि मनी कैसे ऐड करना है। पहले यहाँ पे आपको बता देता हूँ कि स्टॉक को किस तरीके से हम बाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको क्वांटिटी डालनी है, जितनी आप क्वांटिटी यहाँ पे बाई करना चाहते हैं तो वो क्वांटिटी यहाँ पे लिखेंगे। मैंने एक बाई करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे एक लिखूंगा। ऐसे ही आप दोस्तों यहाँ पे अगर आप सौ क्वांटिटी बाय करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे सौ लिखेंगे। तो अब जब यहाँ पे आप सौ लिखेंगे तो जितना भी यहाँ पे प्राइस होगा दोस्तों यहाँ पे आपको दिख जाएगा, क्योंकि अभी तो यहाँ पे अमाउंट है नहीं। तो यहाँ पे इस सौ स्टॉक को बाय करने में आपका कितना पैसा लगेगा मार्केट के प्राइस पे या लिमिट के प्राइस पे, वो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो आपको उतने ही पैसे यहाँ पे ऐड करने पड़ेंगे। उसके बाद यहाँ पे बाय पे क्लिक कर देंगे तो आपका जो ऑर्डर है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। और उसके बाद दोस्तों आप अपने डैशबोर्ड में देख सकते हैं। चलिए जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ मेरा पोर्टफोलियो, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पे देखो ये रहा, जब भी आपको स्टॉक को बाई करेंगे तो आपके पोर्टफोलियो में आ जाएगा। तो डैशबोर्ड पे क्लिक करके आप अपने पोर्टफोलियो में जा सकते हैं। तो ओके देखो दोस्तों मैं यहाँ पे अपने पोर्टफोलियो में आ चुका हूँ। ये देखो मेरे यहाँ पे स्टॉक्स हैं जो मैंने बाई किए हुए हैं। तो मैं यहाँ पे कोई भी आपको बाई और सेल की रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ। तो यहाँ पे देखो दोस्तों मैंने यहाँ पे इन्वेस्ट किए हुए हैं स्टॉक्स के अंदर। मैंने बजाज फाइनेंस, अडानी पावर, ये सारे स्टॉक्स जो भी हैं मैंने बाई कर रखे हैं, सोलह शेयर, तीन सौ छः शेयर। तो ये मैं, मैं प्रॉफिट में चल रहा हूँ। देखो मैंने इन्वेस्ट किए थे दो लाख पैंसठ हज़ार चार सौ छब्बीस रुपये। अभी इनका प्राइस यहाँ पे हो चुका है करंट प्राइस तीन लाख उनतीस हज़ार चार सौ छिहत्तर रुपये और अभी मैं चौंसठ हज़ार लगभग प्रॉफिट में चल रहा हूँ। तो दोस्तों ये यहाँ पे देख सकते हैं। और वन डे में मुझे यहाँ पे लॉस हुआ है तेरह सौ पच्चीस रुपये का।
तो मार्केट दोस्तों तेरह सौ पच्चीस रुपये का मुझे वन डे में लॉस हुआ है। जो भी सेम डे प्रॉफिट लॉस होता है वो यहाँ पे आपको वन डे रिटर्न्स में दिख जाता है और जो भी दोस्तों टोटल प्रॉफिट होता है आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे जो है आप स्टॉक को यहाँ पे बाई करने के बाद अपने डैशबोर्ड में देख सकते हैं कब आप कितना इसका जो है आपको प्रॉफिट चल रहा है। तो यहाँ पे आप सारा देख सकते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं कि स्टॉक को सेल कैसे करना है। तो दोस्तों सेल करने के लिए यहाँ पे देखो मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे मान लीजिए बजाज फाइनेंस है, मुझे इसे सेल करना है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा और दोस्तों यहाँ पे हम जो है सेल पे क्लिक करेंगे। पहले हमने बाय पे क्लिक किया था बाय करने के लिए, अब हम सेल पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों सेम वही चीज़ें हैं, डिलीवरी को डिलीवरी रहने देना है, आपने बीएसई में किया एनएसई में किया है वो यहाँ पे रहने देंगे। उसके बाद दोस्तों जितने भी स्टॉक यहाँ पे आप सेल करना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए मैंने सोलह किए हैं तो मैं यहाँ पे सोलह लिख दूंगा, तो मैं सोलह स्टॉक को मार्केट के प्राइस पे या लिमिट प्राइस लगा दूंगा, उस पर यहाँ पे सेल हो जाएगा। वेरीफाई सेल पे क्लिक करेंगे, आपके फ़ोन पे ओ टी पी आएगा, वहाँ से जो है उसको सेल कर पाएंगे। लेकिन अगर आप सोलह में से दोस्तों पाँच स्टॉक ही सॉरी छः स्टॉक ही सेल करना चाहते हैं, दस को होल्ड करना चाहते हैं, मान लीजिए कोई इमरजेंसी आ गई है, आपको कुछ पैसे चाहिए, तो आप यहाँ पे छः स्टॉक को भी सेल कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखो मैं छः स्टॉक को सेल कर दूंगा, वेरीफाई सेल पे क्लिक कर दूंगा, तो हमारा जो स्टॉक है वो सेल हो जाएंगे और दस स्टॉक जो हमारे होल्ड हो जाएंगे, बाकी छः हमारे सेल हो जाएंगे। तो आपकी मर्जी है, आप अपने स्टॉक में से जितने भी स्टॉक को आप सेल करना चाहें उतने आप यहाँ पे सेल कर सकते हैं। ऐसे ही दोस्तों अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ आपको मनी कैसे ऐड करना है। यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे आपको सबसे पहले आपको प्रोफाइल आइकन दिख जाएगा, अपने इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपके पास दोस्तों देख सकते हैं, यहाँ पे आपके वॉलेट ग्रो का बैलेंस आ जाएगा। यहाँ पे मेरे ग्रो में इक्कीस सौ पैंतालीस रुपये यहाँ पे बैलेंस है और आपको ऐड मनी करना है तो आप ऐड मनी भी क्लिक करेंगे और इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपके सामने ऐड मनी के ऑप्शन खुल जाएंगे। तो यहाँ पे आप देखो, मैं यहाँ पे मान लीजिए पाँच सौ रुपये मुझे ऐड करने हैं तो मैं यहाँ पे पाँच सौ रुपये टाइप करूँगा। यहाँ पे मैंने पाँच सौ रुपये डाला। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम यहाँ पे फ़ोनपे का ऑटोमेटिक ऑप्शन आ रहा है, बैंक अकाउंट मेरा आ रहा है, क्योंकि जब हमने डीमैट अकाउंट ओपन किया था तो हमारा बैंक अकाउंट इसके साथ लिंक कर दिया था, तो ऐसे ही आप भी लिंक कर पाएंगे। इसके बाद दोस्तों आप ऐड मनी पे क्लिक कर देंगे। अभी यहाँ पे आपको दोस्तों पेमेंट ऑप्शन में लेके जाएगा और यहाँ पे जो भी पेमेंट ऑप्शन होंगे, जिस भी पेमेंट से आप मेथड से सिलेक्ट करना चाहते हैं उस पेमेंट मेथड से आप यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। तो मैं अपने बैंक अकाउंट से करना चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं अपने बैंक अकाउंट को सेलेक्ट करूँगा और पे फाइव हंड्रेड पे क्लिक करके यहाँ पे अपने जो है वॉलेट में पैसे ऐड कर लूँगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है मनी ऐड कर सकते हैं इसके अंदर। उसके बाद आप कोई भी स्टॉक में बाई एंड सेल कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है ग्रो एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं, स्टॉक को कैसे बाई करना है, कैसे सेल करना है, तो यहाँ पे मैंने आपको पूरा कंप्लीट बता दिया है। और अगर आप ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो दोस्तों हमारा एक और वीडियो आपको मिल जाएगा, स्टॉक को कैसे बाई करना है, कैसे स्टॉप लॉस लगाना है, पूरा कंप्लीट वीडियो आपको दोस्तों वहाँ पे दिख जाएगा। लाइव वीडियो है, मैंने स्टॉक में लाइव यहाँ पे स्टॉक को बाई किया है, तो उस वीडियो का लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है ग्रो एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। और अगर इसमें कोई फीचर्स रह गए हैं तो आप मुझे comment कर देना, मैं उसके ऊपर वीडियो बनाकर आपको उस फीचर्स के बारे में भी बता दूंगा जो भी ऑप्शन मुझसे मिस हो चुके हैं।